मेरठ में शनिवार सुबह दौराला स्टेशन पर सहारनपुर से दिल्ली जा रही पैसेंजर ट्रेन के दो कोच में भीषण आग लग गई। जैसे ही धमाके के साथ कोच में से धुआं उठना शुरू हुआ, यात्री कोच से बाहर आने लगे। रेलवे के अधिकारियों के अनुसार प्रथम दृष्टया शॉर्ट सर्किट होने की वजह से कोच में आग लगी है। गनीमत यह रही कि जब ट्रेन में आग लगी तो वह ट्रेन दौराला स्टेशन पर पहुंच गई थी।
मेरठ में शनिवार सुबह पैसेंजर ट्रेन के इंजन और दो कोच में आग लग गई। यह हादसा मेरठ शहर से 18 किलोमीटर दूर दौराला स्टेशन पर हुआ। सहारनपुर से दिल्ली की तरफ जा रही ट्रेन मेरठ के दौराला स्टेशन पर खड़ी थी। अचानक ट्रेन के कोच में धुआं उठने लगा। आनन फानन में रेलवे कर्मचारियों ने आग लगे इंजन और दो डिब्बों को अलग किया। इसके बाद यात्रियों ने धक्का लगाते हुए ट्रेन की अन्य बोगियों को आग से बचाया। शनिवार सुबह सहारनपुर से दिल्ली जा रही पैसेंजर ट्रेन के दो कोच में आग से अफरा तफरी मच गई। सकौती से जब ट्रेन रवाना हुई तो रास्ते में गेटमैन ने रेलगाड़ी के नीचे धुआं उठता देखा, जिसके बाद उसने स्टेशन मास्टर को सूचना दी। क्योंकि ट्रेन रास्ते में थी, इसलिए सकौती स्टेशन मास्टर ने दौराला स्टेशन मास्टर को सूचना दी। सुबह सात बजकर चौदह बजे जब ट्रेन दौराला स्टेशन पहुंची तब आग ने विस्तार ले लिया था, जिस वजह से प्लेटफॉर्म पर कुछ पहले ही ट्रेन को रोक दिया गया। आनन फानन में यात्री कोचों से बाहर निकले। बाकी डिब्बों में आग न फैलने पाए, इसके लिए डिब्बों को अलग करने की कार्रवाई आरंभ की गई। दो डिब्बों को जोड़ने वाली कपलिंग न खुलने पर उसे तोड़ना पड़ा। इस प्रक्रिया में तीसरा डिब्बा भी कुछ आग की चपेट में आ गया। Saharanpur-Delhi PassengerTrain के दो कोच में आग लगने के बाद अन्य कोच को बचाने के लिए रेलवे के स्टाफ और यात्रियों ने धक्का लगाकर ट्रेन को आगे स्टेशन की ओर बढ़ाया। धक्का देकर कोचों को जल रहे डिब्बों से अलग किया गया। इंस्पेक्टर दौराला नरेंद्र शर्मा ने बताया, पुलिस मौके पर है, उच्च अधिकारियों को अवगत कराया गया है। मुख्य अग्निशमन अधिकारी संतोष कुमार राय ने बताया कि घंटों की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। इस हादसे में किसी को कोई हताहत होने की सूचना नहीं है।
दैनिक यात्रियों ने बताया कि सकौती से ही ट्रेन के डिब्बों में बदबू आने लगी थी, लेकिन जब गाड़ी दौराला स्टेशन पर पहुंची तो आग दिखाई दी। इसके बाद तुरंत डिब्बों से यात्री नीचे उतरने शुरू हो गए। कुछ ही देर बाद ट्रेन में लगी आग ने भयंकर रूप धारण कर लिया। आनन फानन में यात्री कोचों से बाहर आए। बाकी डिब्बों में आग न फैलने पाए, इसके लिए डिब्बों को अलग करने की कार्रवाई भी आरंभ की गई। दो डिब्बों को जोड़ने वाली कपलिंग न खुलने के कारण उसको तोड़ना पड़ा। Saharanpur-Delhi PassengerTrain के दो कोच में आग लगने के बाद अन्य कोच को बचाने के लिए रेलवे और रेलवे के स्टाफ और यात्रियों ने धक्का लगाकर ट्रेन को आगे स्टेशन की ओर बढ़ाया। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को मौके पर बुलाया गया और आग पर काबू पाने के लिए घंटों मशक्कत करनी पड़ी। इस हादसे में किसी के कोई हताहत होने की सूचना नहीं है। मेरठ से राजीव शर्मा, Prabhasakshi.
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।